Hello friends, once again welcome to GK for all YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं 250 जीके क्वेश्चन का पहला पार्ट, जिसमें कि 50 जीके क्वेश्चंस हैं। ये जीके क्वेश्चंस ऐसे हैं जो सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अगर आपको हमारे आज का ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो के नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे जल्दी मिल सके और आप उससे मैक्सिमम फ़ायदा ले सके। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं बिना किसी डिले के आज के पहले प्रश्न के साथ। तो जैसा कि स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हैं, आज का पहला प्रश्न आ गया है और आज का पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है फ्रेंड्स 24 दिसंबर। 24 दिसंबर जो है वो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में भारत में मनाया जाता है। पोलो खेल में कुल कितने खिलाड़ी भाग लेते हैं? आंसर है 4। गीत सेठी कौन से खेल में पारंगत हैं? स्नूकर में। गिद्धा नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो गिद्धा नृत्य जो है दोस्तों वो पंजाब राज्य से संबंधित नृत्य है। कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? Andhra Pradesh is equal to Kuchipudi नृत्य। बिमस्टेक की स्थापना कब हुई थी? सन 1997 ईस्वी में बिमस्टेक की स्थापना हुई थी। भारत में टेलीविजन की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में फ्रेंड्स टेलीविजन की शुरुआत 15 सितंबर 1959 में हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? हेग में स्थित है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? तो दोस्तों ओलंपिक खेलों का आयोजन प्रत्येक 4 वर्ष के बाद किया जाता है, जैसे कि वर्ल्ड कप का आयोजन प्रत्येक 4 वर्ष के बाद किया जाता है। क्रिकेट से लोगों को आसानी से याद होगा ओलंपिक खेल। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में तीलियों की कुल संख्या क्या है? तो 24 तीलियां हैं राष्ट्रीय ध्वज में, जो दिन के 24 घंटों को निरूपित करती हैं।
चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो चंद्रकांता उपन्यास, जिसपे कि सीरियल भी बन चुका है, के लेखक देवकी नंदन खत्री हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कार्य के लिए दिया जाता है? ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य में अच्छे लेखन के लिए दिया जाता है। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना फ्रेंड्स वर्ष 1953 ईस्वी में हुई थी। हिंदुओं का सर्वाधिक अनुपात किस राज्य में है? तो उड़ीसा राज्य में हिंदुओं का अनुपात जो है फ्रेंड्स वो सबसे ज़्यादा है। भारत का फिल्म निर्माण में विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत फिल्म निर्माण यानी कि अपना बॉलीवुड जो है वो विश्व में फिल्म निर्माण के क्षेत्र में प्रथम स्थान पर है फ्रेंड्स। सबसे ज़्यादा फिल्में हमारे भारत में ही बनती है प्रतिवर्ष। मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? विनोबा भावे। नौसेना अकादमी कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स नौसेना अकादमी जो है वो गोवा में स्थित है। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 8 मई जो है उसे विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व श्रमिक दिवस यानी कि वर्ल्ड लेबर डे कब मनाया जाता है? 1 मई को। राष्ट्रीय पंचायत कहाँ की संसद को कहा जाता है? तो नेपाल की संसद को फ्रेंड्स राष्ट्रीय पंचायत कहते हैं। रूबल कहाँ की मुद्रा है? तो रूबल जो है वो रूस की मुद्रा है। रॉ में ऊ की मात्रा, रॉ में ऊ की मात्रा आसानी से याद कर लीजिए। प्रसिद्ध जगन्नाथ उत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो जगन्नाथ उत्सव का संबंध फ्रेंड्स उड़ीसा राज्य से है। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी। क्रिकेट समझ के कंफ्यूज मत होइएगा, हालांकि क्रिकेट हॉकी से ज़्यादा लोकप्रिय है, लेकिन हमारा राष्ट्रीय खेल हॉकी है। भारत द्वारा छोड़ा गया प्रथम उपग्रह कौन सा था? आर्यभट्ट उस उपग्रह का नाम दिया गया था। आसियान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जकार्ता में आसियान का मुख्यालय स्थित है। भारत रत्न से किस विदेशी को सर्वप्रथम सम्मानित किया गया था? तो भारत रत्न जिस विदेशी को सबसे पहले मिला था वह थे खान अब्दुल गफ्फार खान।
शुष्क क्षेत्रीय वानिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? जोधपुर में यह संस्थान स्थित है। गोदान और गबन दोनों किस लेखक की रचनाएं हैं? तो ये दोनों रचनाएं फ्रेंड्स मुंशी प्रेमचंद्र की है। विश्व में किसी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? तो विश्व में प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीलंका की श्री मावो भंडारनायके बनी थी। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र दिवस, संयुक्त राष्ट्र स्थापना दिवस कहना चाहिए, 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। कबड्डी खेल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या 7 होती है कबड्डी खेल में। हिंदी भाषी भारतीयों का प्रतिशत लगभग कितना है? 45% लोग हिंदी भाषी हैं। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पेरिस। विश्व परिवेश दिवस कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को मनाया जाता है फ्रेंड्स। भारत में विकसित सतह से सतह पर मार करने वाली पहली मिसाइल कौन थी? तो सतह से सतह पर मार करने वाली पहली मिसाइल जो थी उसका नाम था फ्रेंड्स पृथ्वी। भारतीय मिसाइल परीक्षण स्थल चांदीपुर किस राज्य में स्थित है? तो चांदीपुर जो है वो उड़ीसा राज्य में स्थित है। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? तो पुलित्जर पुरस्कार जो है वह पत्रकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रतिवर्ष दिया जाता है। भारत के औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना कब हुई थी? 1948 ईस्वी में भारत के औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना की गई थी। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय चिन्ह सारनाथ में स्थित अशोक के सिंह स्तंभ से लिया गया है। केंद्रीय जांच ब्यूरो की स्थापना किस वर्ष की गई थी? वर्ष 1953 में केंद्रीय जांच ब्यूरो की स्थापना की गई थी। उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ अवस्थित है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला स्थित है।
भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो वह थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनके जन्म दिवस पे 5 सितंबर को हम लोग पूरा इंडिया टीचर्स डे मनाता है। विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र कौन सा है? सैन मेरिनो देश जो है वह विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र है। बेंटिक ब्लॉक शब्दावली किस खेल से संबंधित है? तो बेंटिक ब्लॉक जो है वह कबड्डी से संबंधित है, जिसमें एक टीम में 7 प्लेयर्स होते हैं, जैसा कि हमने पहले के प्रश्नों में देखा है। दक्षिणी ध्रुव पर सर्वप्रथम पहुंचने वाला व्यक्ति कौन था? एमुंडसन जो था वह दक्षिणी ध्रुव पर सबसे पहले पहुंचने वाला व्यक्ति था। संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो वह थी विजय लक्ष्मी पंडित। विवादास्पद किताब सैटेनिक वर्सेस के लेखक कौन हैं? सलमान रश्दी इस पुस्तक के लेखक हैं। शोरा किस देश की संसद को कहा जाता है? शोरा अफगानिस्तान की संसद को कहा जाता है, अफगानिस्तान के पार्लियामेंट को कहते हैं। देश का सबसे ऊंचा टीवी टावर कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स, देश का सबसे ऊंचा टीवी टावर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। भारत में 1931 ईस्वी में बनी पहली सवाक फिल्म कौन सी थी? आलम आरा वो फिल्म थी जिसमें आवाज़ थी। दोस्तों, अगर आपको हमारे आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वीडियो के नीचे लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपके कमेंट से ही हमें पता चलता है अपने वीडियो के बारे में। ऐसे ही अन्य महत्वपूर्ण वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन पे दिए हुए लिंक्स पे क्लिक करें, जिससे आपको मैक्सिमम फ़ायदा हो सके। Thank you friends for your love and support.